दिल्ली विधान सबाद चुनाओ चुनाओ दो हजार बीस में अर्विंद केजरिवाल की जीत के पीछे केवल और केवल प्रशांत किशोर ही नहीं बलकि चुनाओ रणनेतिकारों की एक बड़ी टीम काम कर रही है। जी हाँ इस नाम से आज शायद वो हर शक्स वाकिफ है जो सियासत में रूची रखता है। चुनाओी रणनेतिकार प्रशांत किशोर ने दिल्ली में आम आदमी पार्टी की जीत के पीछे बड़ी भूमे का निभाई। वे कई साल पहले ही दिल्ली में केजरिवाल की जीत के लिए रणनेती बनाने में जोटे हुए था। मंगलवाल को रुजहान में आपको तकड़ी जीत मिलती देख पीके ने यानिकी प्रशांत किशोर ने केजरिवाल से मिलकर उन्हें बधाई था। इतना ही नहीं प्रशांत किशोर पश्चम मंगाल में ममता बैनर जी और डीमके के एमके स्टालिंग के लिए भी काम कर रहे हैं। जाश्मिन शाह अर्बिंद केजरिवाल की जीत का महतोपून हिस्सा है। जाश्मिन आई आई टी एन और कॉलंबिया विश्वविद्दाले से पड़े हुए हैं। जाश्मिन शाह आम आदमी पार्टे के घोशना पत्त्र कीम का हिस्सा भी रहे। इसके अलावा इन्होंने आप सरकार की कई उजनाओं को भी अमली जामा पहनाया है। एक एजरिवाल सरकार की डायलोग एन डेवलप्मेंट कमिशन के उपाध्धक्ष भी हैं। अमेरिका में पड़े हुए कपिल भार्दवाजी जी हां जो की आम आदमी पार्टी के लिए मीडिया, पियार और पब्लिसिटी सहित कई मामलों को देखते हैं। कपिल विरोधियों की हर चाल पर नजर रखते हुए पार्टी की रणनिती को बनाते हैं। इनको बूत मैनेजमेंट के लावा स्टार कैम्पेनर्स को कहां प्रियोग किया जाए इसमें महारत हासिल है। चौथा नाम है प्रत्वी रेडिका। ये पेशे से बिजनिसमेन हैं और आमाद्मी पार्टी के साथ शुरुवात से जुड़े हुए हैं। प्रत्वी पार्टी की क्राउट फंडिंग पर भी पूरी नजर रखते हैं। इनकी टीम ने चुनाव प्रचार के दोरान नुक करनाटर, म्यूसिकल वाक जैसे नए-नए प्रियोगों से जनता को लुभाने का काम किया। इस जोरदार जीत की पीछे नाम है प्रती शर्मा मैननका। प्रती आम आद्मी पार्टे की नेशनल एग्जेक्यूटी मेंबर और राष्ट्रि प्रवक्ता है। वे आपकी सोशल मीडिया विंग के साथ जुड़ी हुई हैं। इन्होंने सोशल मीडिया के द्वारा जनता को साधने में बड़ी घुमिका निभाई। ये विदेशों में पार्टे की पचार पसार का काम भी देखती हैं। तीम का आखरी और बेहत जरूरी चेहरा जो है हितेश परदेशी। आपको बता दे कि हितेश डिजिटल मीडिया में आम आद्मी पार्टे की पैट बनाने के लिए मजबूत काम किया। इन्होंने अपने मीम के जरिये ना केवन विपक्षी पार्टे पर निशाना साधा बलकि अपनी पार्टे के पक्ष में माखूल भी बनाया। आपको बता दे कि हितेश पहले AIB के लिए भी काम कर चुके हैं। तो देखा आपने आप पार्टे की शांदार जीत के पीछे ये मशूर और जाने अंजाने चेहरे रहे जिन्होंने आम आदमी पार्टे के नेता को तीसरी बार दिल्ले की सत्ता संभालने का मौका दिलवाया है। इस टीम ने बीजेपी कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टे को मार्ट दे कर अपनी जीर का डंका बजाया है। और एक बार फिर से दिल्ली की जनता के दिलों पर चाय हुए है।